नमस्कार दोस्तों, आप सभी तमाम दोस्तों का स्वागत और अभिनंदन है। पशु कर्मी के वेबसाइट से हमें एक न्यूज मिली है, एक स्क्रीनशॉट मिला है, उसके बारे में हम आप लोगों को बता रहे हैं। दोस्तों, ये दैनिक भास्कर पेपर की कटिंग है और जो इसका स्क्रीनशॉट है वो हम आपको दिखा रहे हैं। ये हमें पशु कर्मी की वेबसाइट पर मिला। दोस्तों, राज्य के सभी चौरासी सौ पंचायतों में एक एक पशु सलाहकार की बहाली होगी, जिन्हें प्रतिमाह छः हज़ार रुपये मानदेय भी दिया जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, पूरी खबर क्या है पूरी खबर के बारे में बताएंगे, लेकिन सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लें ताकि आपको पूरी जानकारियां और नोटिफिकेशन मिलते रहें। हमारा ये वीडियो दो मिनट का होने वाला है, इसी में हम आप लोगों को पूरी इस बहाली के बारे में बताएंगे, क्या है, कब ये भर्ती आ रही है। और दैनिक जागरण जैसी खबर जब छापते हैं पेपर तो ये कोई फेक नहीं है और ये एकदम सही है, आप देख सकते हैं। उसका जो स्क्रीनशॉट है वो हमें मिला पशु कर्मी की वेबसाइट से। तो आपको मैं बता दूं कि दोस्तों, चलिए अब शुरू करते हैं और इसको पहले पढ़ के सुनाते हैं, उसके बाद पूरी बातें हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो राज्य के सभी चौरासी सौ पंचायतों में एक एक पशु सलाहकार की बहाली होगी, जिन्हें प्रतिमाह छः हज़ार रुपये मानदेय दिया जाएगा। इंटरमीडिएट उत्तीर्ण पशु सलाहकार बन सकते हैं, जो जिन्हों इंटरमीडिएट कंप्लीट है वो पशु सलाहकार बन सकते हैं तथा पशुओं के स्वास्थ्य टीका संबंधित जानकारी वे पशुपालकों को देंगे, जिससे राज्य स्तर में दूध मांस उत्पादन में बढ़ोतरी मिलेगी। पशु सलाहकार की बहाली के संबंध में पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग से प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। कैबिनेट से स्वीकृत मिलने पर संविदा के आधार पर बहाली की प्रक्रिया होगी। तो एक बार और ये भर्ती आने वाली है दोस्तों, जितने भी पशुकर्मी हैं वो तैयार हो जाएं दोस्तों। और आगे ही इसके नीचे लिखा है कि जिला स्तर पर पैनल बनाकर बहाली होगी। डीएम की अध्यक्षता वाली चयन कमेटी में जिला पशुपालन पदाधिकारी और अन्य अधिकारी होंगे जो इस बहाली को मंजूरी देंगे। बहाली में वेटनरी से जुड़े अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। तो दोस्तों, आपके लिए एक और खुशखबरी है और पूरी बात इसमें क्या लिखी है आइए और पढ़ते सुनाते हैं। आगे इसमें लिखा गया है कि जिन लोगों ने वेटनरी का कोर्स किया है या फिर वेटनरी में पहले से कार्य कर रहे हैं उनको विशेष प्राथमिकता मिलने वाली है। किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से पशु स्वास्थ्य संबंधी प्रशिक्षितों को भी बहाली में प्राथमिकता मिलेगी। 18 से अधिक वर्ष के लोग बहाल हो सकेंगे। सरकार के आवरण प्रावधानों का भी पालन किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी बड़ी खबर। दोस्तों, मैं भर्ती के पहले ही आप लोगों को सचेत कर देता हूं और जानकारियां दे देता हूं ताकि जब वो भर्ती आए तो आप लोग उसके लिए प्रिपेयर्ड रह सकें, तैयार रह सकें और उस भर्ती में आप अच्छे से अपना फॉर्म भर सकें और अप्लाई करने के बाद आप उस जॉब को ले सकें। यही हमारा प्रयास रहता है। और कुछ लोगों को ये जानकारियाँ मैं लगातार देता रहता हूँ क्योंकि बहुत ज़रूरत रहती है उनको भर्ती की, वो बेरोज़गार रहते हैं, इसलिए उनको जो है ऐसी भर्तियों की खोज रहती है। तो मैं आप लोगों को ये किसी मंच पर बताता रहता हूँ और भी जानकारियाँ जैसे ही हमें कोई मिलती है जानकारी नई, वो हम आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं और इसलिए करते हैं कि आप लोगों का भी उसको जानकारी को देखने के बाद कुछ भला हो सके। और वो भर्ती अगर आए, मान लीजिए देखिए भर्तियाँ तो बहुत कम ही आती हैं और अगर जो आए भी तो वो आपके हाथ से ना निकल जाएं, इसलिए आप दो तीन महीने पहले से ही उसके लिए तैयार रहें। इसी उद्देश्य के साथ मैं बार बार जितनी भी अच्छी जानकारियाँ होती हैं वो मैं आपको देने का प्रयास करता हूँ। कुछ लोगों को ये जानकारियाँ अच्छी लगती हैं तो वो हमारे चैनल पर रह सकते हैं, बने रह सकते हैं, देख सकते हैं। और जिन लोगों को ये जानकारियाँ पसंद नहीं लगती वो हमारे चैनल को छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि भला आपका ही होगा और आप अपने लिए देखते हैं। अगर आपको जानकारी मिलेगी तो आप जानकारी लेना चाहेंगे तो अच्छी बात है, नहीं लेना चाहेंगे तो आपकी मर्ज़ी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस वीडियो में लेता हूं विराम। और जितने भी भाई हमारे से जुड़े हैं उनके लिए मैं जैसे ही कोई अपडेट या कोई भी हलचल होती है अपने इसी चैनल के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा, ताकि आप लोग भी अपडेट रह सकें। और इसके लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को दोस्तों लाइक कर लें, क्योंकि इसी से आपके पास नोटिफिकेशन और जानकारियाँ आती हैं। तो आशा करता हूँ कि सब कुछ क्लियर कन्फर्म आपको समझ में आ गया होगा। और जैसे ही इसका फॉर्म निकलेगा मैं वो भी अपलोड करूँगा आपके साथ में। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।